Hello student, welcome to Shivam Study Knowledge channel. कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी 2025 बोर्ड की तैयारी? I hope कि आप लोग अच्छे हैं और आपकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। स्टूडेंट, इस video में हम Class 12 समाजशास्त्र यानी Sociology के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 2025 बोर्ड एग्जाम में पेपर देने वाले हैं Sociology का, तो हम उनके लिए लेकर आए एक वायरल model paper जो कि सेम ऐसे ही आपका क्या है 2025 के बोर्ड एग्जाम में आएगा। सेम इसी तरीके से आएंगे क्वेश्चन जो आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं। पर देख सकते हैं 900 ये कोड है डी एन ए, उसके बाद में अनुक्रमांक आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐसे रहेगा। नाम भी आपको ऐसे ही फिल करना पड़ेगा जब आप पेपर देने जाएंगे बोर्ड एग्जाम में। समाजशास्त्र का ये पेपर है जो कि कक्षा 12 के स्टूडेंट है यानी Class 12 के स्टूडेंट हैं। पूर्णांक यहाँ पर देख सकते हैं Sociology का 100 नंबर का पूर्णांक होता है। समय भी निर्धारित है 3 घंटा 15 मिनट। 3 घंटे 15 मिनट में आपको क्या है पेपर को सॉल्व करना है यानी पेपर को हल करना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर नोट में दिया हुआ है, ये जो नोट वाली जानकारी है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, काफ़ी बच्चे इसको इग्नोर कर देते हैं, लेकिन मेरी एक आपसे रिक्वेस्ट यही है कि इसको इग्नोर मत कीजिएगा, क्योंकि जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रारंभ में 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। तो जो 15 मिनट आपको पढ़ने के लिए पेपर निर्धारित दिया जाता है इसको आप आराम से पढ़िएगा, क्योंकि इसी बच-, इसी में क्या है काफ़ी बच्चे जो है मिस्टेक कर देते हैं, गलती कर देते हैं, बाद में उनको क्या है पछताना पड़ता है। तो आप ये मत कीजिएगा, इसीलिए मैं आपको क्या एक प्रकार से संकेत दे रहा हूँ। निर्देश में देखिए सबसे पहला, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं और प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित है, यानी जो भी प्रश्न आपका दिया जाएगा जितने नंबर का वो सामने आपको मिल जाएंगे। आगे हम आपको समझाएंगे कि कैसे होता है। यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या 1 से 10 तक बहुविकल्पीय प्रश्न होता है समाजशास्त्र में। फिर प्रश्न संख्या 11 से 20 तक अति लघु उत्तरीय होता है, जिनका उत्तर आपको लगभग क्या है 25 शब्दों में देना है। फिर प्रश्न संख्या 21 से 26 तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिनका शब्द सीमा 50 शब्द होता है, जिनका शब्द सीमा क्या है 50 शब्दों में देना होता है। फिर देखिए प्रश्न संख्या 27 से 29 तक विस्तृत उत्तरीय, जिनका प्रत्येक उत्तर आपको 150 शब्दों में देना अनिवार्य है। जब 150 शब्दों में देंगे तब जाकर आपको 8 नंबर दिया जाएगा Sociology में। यहाँ पर देखिए तो ये पेपर आपका सेम इसी प्रकार से आने वाला है स्टूडेंट, याद रखिएगा आप लोग। देखिए 10 बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं, तो ऐसे ही बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 नंबर का ये बहुविकल्पीय प्रश्न होता है। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं, आपके साथ में हम ये पेपर को सॉल्व करेंगे। आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो पेपर जरूर हल कीजिएगा, ईमानदारी से आप लोग आंसर पता है तो कमेंट में बताइएगा। देखिए सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है, क्या पूछा गया है यहाँ पर देखिए, राष्ट्रवाद के जन्म का कारण है। ऑप्शंस में आप देख लीजिए, उपनिवेशवाद भी है, बी जातिवाद है, सी सांप्रदायिकता है या डी आधुनिकता। इन चारों में से आपको सही विकल्प को चुनना है। यहाँ पर देखिए राष्ट्रवाद का जो जन्म का कारण है वो आपका उपनिवेशवाद हो जाएगा, यानी पहले का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो ये आपका हो गया, हमने एक सही कर दिया, एक नंबर हमें एग्जाम जो है एग्जामिनर दे देगा। यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये देखिए दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है, यानी जो सामाजिक संस्था है इसका उदाहरण नहीं है। तो इनमें देखिए एक आपका ऑप्शन से देखिए चार ऑप्शन है, ए आपका समरूप, बी विवाह, सी आपका रिश्तेदारी या डी परिवार। तो इनमें से जो समरूप है यानी दूसरे का भी ए विकल्प बिल्कुल करेक्ट आंसर है, तो इनमें भी हमारा सही विकल्प हो गया। उसके बाद में देखिए तीसरा क्वेश्चन, देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या है, essay on the principle of population का प्रकाशन कब हुआ। Essay on the principle of population काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है। और देखिए Sociology में बात की जाए तो हर दस क्वेश्चन में आपका दो क्वेश्चन तो बुक से रिलेटेड पूछा ही पूछा जाएगा, तो तैयार कर लीजिएगा। हमने यूट्यूब पर वीडियो बनाया हुआ है कि Sociology के इंपॉर्टेंट पुस्तक और उसके लेखक का नाम। तो जो तीसरा क्वेश्चन है इनमें से सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी इसका क्या है बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जो कि तीसरे का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला क्वेश्चन चार नंबर, जिन भी स्टूडेंट को इसका आंसर पता है तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप लोग क्या है हमारे साथ में पेपर को सॉल्व कर रहे हैं तो आप इसके हिस्सेदार हो गए हैं। तो चार नंबर है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक ईसाई आबादी है, महाराष्ट्र, नागालैंड, बिहार या असम। तो यहाँ पर क्या है ईसाई आबादी बात की जा रही है भारत के किस राज्य में है, तो वो आपका राज्य हो जाएगा नागालैंड, यानी बी विकल्प बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्या है, यहाँ पर पाँच नंबर है। पाँच नंबर जो क्वेश्चन है कि विश्व की सर्व सार्वभौमिक क्या है, सार्वभौमिक इकाई क्या है, विश्व की बात की जा रही है, तो जो विश्व की सार्वभौमिक इकाई है स्टूडेंट वो आपका परिवार हो जाएगा, यानी पाँच का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए देखते हैं अगला देखिए, देखिए छः नंबर है, बंगाल में, बंगाल में राजा राम मोहन राय ने किस अभियान का नेतृत्व किया था? नेतृत्व जो किया था किस अभियान का किया था ये आपको बताना है। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल, आपको पता होगा। तो ऑप्शंस में आप लोग देख लीजिए, करेक्ट आंसर जरूर बताइएगा आपको पता है तो। यहाँ पर हालांकि बात की जाए तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा करेक्ट आंसर। सती विरोधी का इन्होंने क्या एक प्रकार से नेतृत्व किया था, तो छः का बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पर सात नंबर दिन, यहाँ पर देखिए दिन दंती, दिन दंती किस भाषा का समाचार पत्र है? एक नंबर का ये भी आपका क्वेश्चन है। सातवें का भी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, तमिल हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। क्या हो जाएगा? तमिल जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा सात नंबर प्रश्न का। समझ में आ गया? तो यहाँ पर देख सकते हैं तमिल हो जाएगा। उसके बाद में देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, Sociology में जो है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी बहुविकल्पीय, ये दस रहते हैं और आपकी बुक से ही पूछे जाते हैं। कहाँ से पूछ लिया जाए किसी को पता नहीं है। न्यू सिलेबस आ गया है, इसका वीडियो आप जो लोगों ने नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। आठवें क्वेश्चन की बात की जाए तो भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसमें जो सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया गया वो आपका पंद्रह जून दो हज़ार पाँच हो जाएगा। पंद्रह जून दो हज़ार पाँच बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उसके बाद में देखिए नौ नंबर क्वेश्चन है। देखिए नौ नंबर क्वेश्चन क्या है, निर्जीव ऊर्जा में सम्मिलित है। तो निर्जीव ऊर्जा में जो सम्मिलित है ये सारी चीज़ें हैं, जैसे विद्युत, कोयला, डीजल, ये सारी चीज़ें निर्जीव ऊर्जा में सम्मिलित है, यानी ये जीवित नहीं है, निर्जीव हैं। उसके बाद में देखिए दस नंबर क्वेश्चन, दस नंबर में है जाति व्यवस्था में क्या है, जाति व्यवस्था में सर्वोच्च स्थान किनका होता है? तो ये क्वेश्चन का आंसर हमें हालांकि बताने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग हमारे क्या है एक प्रकार से इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं, तो इसका आंसर आपको पता होगा। नहीं पता है तो आज जान लो, इनमें से आपका राइट आंसर ब्राह्मण हो जाएगा। क्या है, जाति में ब्राह्मण जो है सर्वोच्च स्थान इनका होता है, ब्राह्मण जो जाति होते हैं। तो दस का राइट आंसर ए हो जाएगा। तो ये भी हो गया। तो हमारा स्टूडेंट दस बहुविकल्पीय प्रश्न क्लियर हो गया है। अब हमारा आ चुका है अति लघु उत्तरीय प्रश्न। यहाँ पर देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न आ गया, जो कि प्रत्येक प्रश्न आपका तीन नंबर का होता है, दस क्वेश्चन होता है, तो तीस नंबर जो है हमारा, तीस नंबर हमारा इसी में मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि संस्कृतिकरण को परिभाषित करें। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसके बारे में भी आपको बताना रहेगा कि संस्कृतिकरण क्या होता है। फिर आपका बारह नंबर क्वेश्चन है पंचायती राज किसे कहते हैं, इसके बारे में भी आपको बताना है। हालांकि इस पर हमने वीडियो बना दिया है, जाकर आप देख लीजिएगा। सर्च करेंगे आप क्वेश्चन यूट्यूब पर बाई Shivam Study Knowledge लिख देंगे तो आपको ईजिली हमारा वीडियो देखने को मिल जाएगा। फिर तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, तेरहवीं सदी के समाज सुधारक किन विचारों से संबंधित हैं? जो तेरहवीं सदी के समाज सुधारक हैं ये किन विचारों से संबंधित है, इसके बारे में भी बताना है। फिर यहाँ पर देखिए वर्ग आधारित आंदोलन कौन से हैं बताइए। पंद्रह नंबर भी क्वेश्चन है, समाज में कानून की क्या भूमिका है? समाज में यानी आप समाजशास्त्र पढ़ रहे हैं, अब इसमें क्या कानून की भूमिका क्या है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए।
उसके बाद में देखिए हदबंदी अधिनियम क्या क्या प्रावधान है। देखिए 25 शब्दों में इसका आंसर हमें देना होता है। काफ़ी स्टूडेंट सोचने में लग जाते हैं, यानी गहरे सोच में पड़ जाते हैं, ये क्वेश्चन इसका आंसर हमें नहीं पता है। देखिए नहीं पता है इससे काम नहीं चलेगा। क्या है, आपको क्या करना है, आपको तैयारी करना है। आपको चैनल पर तैयारी मिल जाएगी, नहीं पता है यूट्यूब पर आप सर्च कर लीजिएगा, बाई Shivam Study Knowledge लिख देंगे, आपको वीडियो हमारा मिल जाएगा, सारी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। हालांकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इसीलिए मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ और मैं बार-बार इस वीडियो में भी कंफर्म करता रहूँगा, बार-बार वीडियो लाता रहूँगा इसके आंसर के साथ में भी। आप लोग कमेंट करेंगे तो इसका आंसर के साथ में मैं वीडियो जल्द ही लेकर आऊँगा। 17 नंबर क्वेश्चन है, औद्योगिकीकरण की तीन विशेषताएं बताइए। छोटा-छोटा हमें तीन विशेषताएं बता देना है। 18 नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में नगरीकरण की प्रक्रिया का प्रभाव बताइए, इसके बारे में भी बताना है। फिर 19 नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण आंदोलन के तीन कारण हमें बता देना है कि ये भैया पर्यावरण आंदोलन है और इसके क्या है, तीन कारण है। समझ में आ गया। फिर देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन है 20 नंबर, क्या है, कार्ल मार्क्स आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक थे, समझाइए। तो ये भी 3 नंबर का है, छोटा छोटा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा में नहीं होगा, यानी ज़्यादा बड़े में इसका आंसर हमें देने की आवश्यकता नहीं है। तो ये आप लोग कर लीजिएगा। और ऐसे ही पेपर आपका आता है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं तीन तीन नंबर है, सेम ऐसे ही पेपर आएगा 2025 में बोर्ड एग्जाम में भी। अब हमारा आ चुका है लघु उत्तरीय प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न देखिए 6 प्रश्न होते हैं स्टूडेंट। कितने प्रश्न होते हैं? 6 प्रश्न, और प्रत्येक जो आपका एक प्रश्न होगा वो 6 नंबर का होगा, तो छः का 36 नंबर आपको इसमें मिल जाते हैं। इसका जो शब्द सीमा यानी कितने शब्दों में एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है वो 50 वर्ड हो जाएगा, यानी 50 शब्दों में इसका आपको आंसर देना होगा। यहाँ पर देखिए जैसे 21 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए जाति व्यवस्था में परिवर्तन के कारणों का उल्लेख कीजिए। 6 नंबर का क्वेश्चन है, जाति व्यवस्था में जो परिवर्तन आए हुए इसके कारण आपको बता देना है, 6 नंबर आपको दे दिया जाएगा। 50 शब्दों में यानी वही क्या है से 6 से 7 लाइन होगा, 50 शब्द कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद में देखिए 22 नंबर क्वेश्चन, सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। इन सभी का आंसर आपको बुक में मिल जाएगा, जो आपका समाजशास्त्र का बुक है, चैप्टर वाइज आप ढूंढेंगे इजीली मिल जाएगा। 23 नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रहित में क्षेत्रवाद किस प्रकार बाधा डालता है, व्याख्या कीजिए। ये सारे जो मैं क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, कॉपी में भी आप लोग लिख लीजिएगा और आप लोग कमेंट करेंगे, ज़्यादा कमेंट आएगा तो मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा, किस इसके आंसर पर वीडियो।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, भूमिहीन कृषि मजदूरों के हितों की रक्षा करने के लिए सरकार में, सरकार यहाँ पर देखिए सरकार में क्या उपाय किए, यानी सरकार ने क्या उपाय किए, इसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। फिर पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण और श्रम पर टिप्पणी लिखिए, टिप्पणी लिखकर भी छः नंबर दिए जा सकते हैं। भारतीय जनजातियों में विवाह के विभिन्न तरीकों का वर्णन कीजिए, यानी आठ प्रकार का विवाह होता है, वही आठ प्रकार के विवाहों के बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा करके बता देना है कि भैया ये ये सारी चीज़ें होती हैं, ये क्या है, प्रक्रियाएं होती है, रीति रिवाज यही होते हैं विवाहों में। आठ प्रकार के भारतीय जो जनजातियाँ हैं इनमें विवाह होते हैं, तो इनके बारे में आपको बता देना है। तो ये भी हमारा क्लियर हो जाएगा। अब लास्ट में जो बचता है स्टूडेंट, वो हमारा क्या बचता है, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न। क्या बचता है स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए विस्तृत उत्तरीय प्रश्न बचता है, जो कि तीन प्रश्न पूछा जाता है। बेसिकली क्या है, तीन ही प्रश्न पूछा जाएगा, प्रत्येक प्रश्न इसमें क्या होगा, आठ नंबर का होगा, वो भी अथवा लगकर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर देखिए सत्ताईस नंबर जो क्वेश्चन है ये पूछा गया है सत्ताईस नंबर की धर्मनिरपेक्षता से आप क्या समझते हैं, राष्ट्रीयता के निर्माण में इसकी भूमिका की विवेचना कीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, वो भी इसमें भी अथवा लगा है। जैसे मान लीजिए आपको ऊपर वाला नहीं आ रहा है, इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा, तब आप ये वाला कर लीजिएगा। संस्कृतिकरण पर एक आलोचनात्मक लेख लिखिए, इसके बारे में भी आप आंसर दे सकते हैं। नहीं तो आप क्या कीजिएगा स्टूडेंट, क्या है, दोनों में से किसी एक को करना है, आठ नंबर आपका कंफर्म है। फिर आपका आ जाता है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, ये भी आठ नंबर का होगा। तो तीन क्वेश्चन है तो आठ तिरिक इक्कीस, इक्कीस नंबर आपको बेसिकली क्या है मिल जाता है लघु में। इसके एक प्रश्न का उत्तर आपको डेढ़ सौ शब्दों में देना होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसी के हिसाब से आपको तैयारी करनी पड़ेगी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका आंसर आपको क्या है समाजशास्त्र के बुक में मिल जाएगा स्टूडेंट, तैयार कर लीजिएगा, तभी मैं पेपर में लेकर आया हूँ। अट्ठाईस नंबर जो क्वेश्चन है, राष्ट्र को परिभाषित करना क्यों कठिन है और आधुनिक समाज में राष्ट्र और राज्य कैसे बंधित हैं, इनके बारे में बताना है। अब अथवा इसमें भी लिखा है, मान लीजिए वो नहीं आ रहा तब आप ये वाला कर लीजिएगा। आधुनिक बाजार की प्रमुख विशेषता का वर्णन कीजिएगा। आप क्या है पॉइंट के हिसाब से, हेडिंग के हिसाब से आप इसका वर्णन कर दीजिए, आठ नंबर इसमें भी मिल जाएगा। लास्ट में जो हमारा क्वेश्चन बचता है उनतीस नंबर, इसमें है आपका भारतीय जाति व्यवस्था में हो रहे वर्तमान परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। आठ नंबर का क्वेश्चन है। अब अथवा इसमें भी लिखा है, मान लीजिए ये नहीं आ रहा जाति व्यवस्था में परिवर्तन, तो आप ये भारत में जनसंख्या नीति पर प्रकाश डालिए कि भारत में जनसंख्या नीति किस तरह से है, पूरी जानकारी आप लोग दे दीजिएगा। बहुत ही आसान तरीकों से बताएंगे, टोटल क्या है इसमें पचास सौ नंबर का क्वेश्चन होता है, दस आपका हो जाता है बहुविकल्पीय, तीस आपका हो जाता है अति लघु उत्तरीय, छत्तीस जो आपका हो जाता है वो लघु उत्तरीय और इक्कीस जो आपका हो जाता है वो कौन सा हो जाता है विस्तृत उत्तरीय। तो टोटल सौ नंबर का, का जो जो सौ नंबर का पेपर है आपका वो क्लियर हो जाता है, बहुत ही ईजिली तरीके से हो जाता है। समाजशास्त्र का पेपर इसी तरीके से होता है। मैं और भी model paper लेकर आऊँगा, तो आप लोग कमेंट कीजिए जिस पर आपको पेपर चाहिए, और ये आपको पता करना होगा कि किस तरह से, देखिए क्या है, हर साल सिलेबस चेंज होता है, उसी के अकॉर्डिंग क्या है मैं आपके लिए पेपर लेकर आता हूँ। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है, तो वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ज़रूर कीजिएगा। फिलहाल स्टूडेंट इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।